देखिए, आज की अड़ी में बात समाजवादी पार्टी के नेता Swami Prasad Maurya के उस बयान की करेंगे जिसने सबसे बड़ी बहस छेड़ दी है, जिस पर बहुत बड़ा हंगामा खड़ा हो गया है। Swami Prasad Maurya ने क्या कहा है आपको उन्हीं की जुबानी सुनाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको कुछ कीवर्ड दिखाते हैं जो कभी बीएसपी और बीजेपी के पूर्व नेता और अब समाजवादी पार्टी के कद्दावर नेताओं में शुमार Swami Prasad Maurya के बयान का मजमून है। उन्होंने अपने बयान में जिन कीवर्ड्स का इस्तेमाल किया है, जिन पर उनका सबसे ज्यादा फोकस रहा है, आइए सबसे पहले आपको वो दिखाते हैं Swami Prasad Maurya के बयानों का सबसे ज्यादा फोकस किन कीवर्ड्स पर रहा है। ब्राह्मणवाद, हिंदू धर्म, धोखा, साजिश, मंदिर, अपमान, गंगाजल, गोमूत्र, इन तमाम कीवर्ड्स का जिक्र Swami Prasad Maurya ने अपने उन 5 मिनट और 51 सेकंड के बयान में किया है। हम आपको वो बयान भी सुनाएंगे। Swami Prasad Maurya का इसके पीछे मकसद क्या है यह भी आपको बताते हैं। आइए जरा देखिए Swami Prasad Maurya ने क्या कहा, पहले ये देखिए।
हाँ, इतना जरूर है कि ब्राह्मणवाद की जड़ें बहुत गहरी हैं और सारी विषमता का कारण भी ब्राह्मणवाद ही है। हिंदू धर्म नाम की कोई धर्म है ही नहीं। हिंदू धर्म केवल धोखा है। सही मायने में जो ब्राह्मण धर्म है उसी ब्राह्मण धर्म को हिंदू धर्म कहकर के इस देश के दलितों, आदिवासियों, पिछड़ों को अपने भ्रम के मकड़जाल में फंसाने की इनकी एक साजिश है।
तो सुन रहे हैं आप क्या कह रहे हैं Swami Prasad Maurya. सोशल मीडिया में Swami Prasad Maurya ने खुद करीब 6 मिनट का यह वीडियो शेयर किया। आइए आपको बताते हैं अब इसमें किस कीवर्ड का इस्तेमाल कितनी बार किया गया है। बिग वॉल पर आपको यह दिखाते हैं। देखिए, ब्राह्मणवाद 7 बार, हिंदू 8 बार, धर्म 4 बार, धोखा 4 बार, मंदिर 4 बार। ये तमाम कीवर्ड्स का इतने बार इन्होंने यहां पर इस्तेमाल किया है। करीब 6 मिनट का यह वीडियो है। तो Swami Prasad Maurya हिंदू धर्म के अस्तित्व पर सवाल उठाते रहे हैं, ये कोई पहली बार नहीं है। लेकिन उन्हीं की नेता डिंपल यादव खुद को क्या कहती हैं, आप ये भी सुन लीजिए।
हमारा कोई भी दुश्मन नहीं है। हम लोग हिंदू हैं और हिंदू धर्म का जो धर्म है वो सनातन धर्म है, तो सनातन धर्म में कोई दुश्मन नहीं होता है। हमारा कोई भी दुश्मन नहीं है। हम लोग हिंदू हैं और हिंदू धर्म का जो धर्म है वो सनातन धर्म है, तो सनातन धर्म में कोई दुश्मन नहीं होता है।
और Swami Prasad Maurya को बीजेपी और साधु संतों ने भी जवाब दिया है। आपको केंद्रीय मंत्री साध्वी निरंजन ज्योति और अयोध्या के संत महंत राजू दास के बयान भी सुनाते हैं।
प्रसाद मौर्य जब भाजपा में थे तब जय श्री राम बोल रहे थे, राम मंदिर की बात कर रहे थे, तो वो मंच ही ऐसा है बोलने की। अब उनकी मर्यादा वो जाने, लेकिन इतना ज़रूर कहना चाहूँगी, जिसको आध्यात्मिक हिंदू धर्म के विषय में जानकारी न हो तो मुझे लग रहा है कि अपने दायरे पर सीमित रह के बोलना चाहिए।
जिस प्रकार से उन्होंने हिंदुओं को झूठा बता दिया, हिंदुओं को ब्राह्मण का धर्म बता दिया, कितनी दुर्भाग्य की बात है। तो इनके ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई होना चाहिए। और अगर ऐसे ही बोलते रहे Swami Prasad Maurya जी, तो जिस दिन हिंदुओं का हटेगा उस दिन जरूर कुछ न कुछ फटेगा।